Elbow.
पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल नियुक्त। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू का इस्तीफा किया स्वीकार। रिजर्व बैंक ने की मौद्रिक नीति समिति के फैसलों की घोषणा। रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा, मॉनेटरी पॉलिसी को लेकर आक्रामक रुख तब तक रहेगा जारी जब तक इसकी जरूरत होगी। अहमदाबाद के कोविड अस्पताल में लगी आग, हादसे में आठ मरीजों की मौत, इकतालीस जख्मी। हादसे की जाँच में जुटी पुलिस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की शोक संतप्त परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त। प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय राहत कोष से मृतकों के परिजनों को दो दो लाख और घायलों को पचास हजार रुपए का मुआवजा देने की घोषणा। बिहार में बाढ़ की स्थिति अभी भी गंभीर, 16 जिलों की छियासठ लाख से ज्यादा आबादी प्रभावित। राहत अभियान में एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की 33 टीमें जुटी। असम में बाढ़ की स्थिति में सुधार जारी। और भारत में कोविड 19 से स्वस्थ होने की दर में सुधार जारी, रिकवरी दर बढ़कर हुई सड़सठ दशमलव छह दो फीसद। तेरह लाख अट्ठाईस हजार से ज्यादा रोगी हुए स्वस्थ, मृत्यु दर दो दशमलव शून्य सात से भी कम। वहीं दुनिया भर में एक करोड़ नवासी लाख लोग संक्रमित, सात लाख से ज्यादा लोगों की मौत। दुनिया भर में एक करोड़ नवासी लाख लोग संक्रमित। नमस्कार, डीडी न्यूज के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ निखिल सिंह और आइए देखते हैं खबरों को अब विस्तार से। भाजपा नेता और पूर्व राज्य मंत्री संचार और रेलवे मनोज सिन्हा को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर का नया उपराज्यपाल नियुक्त किया है। वे निवर्तमान उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू का स्थान लेंगे। एक जुलाई उन्नीस सौ उनसठ को उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में के मोहनपुरा में जन्मे मनोज सिन्हा ने प्रतिष्ठित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी बीएचयू वाराणसी से सिविल इंजीनियरिंग में बीटेक किया और बाद में उन्होंने इसी संस्थान से सिविल इंजीनियरिंग में एमटेक भी पूरा किया। मनोज सिन्हा के राजनीतिक करियर की शुरुआत उन्नीस सौ बयासी में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष के तौर पर शुरू हुई और फिर उन्नीस सौ छियानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में वे लोकसभा के लिए चुने गए। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर से तीन बार लोकसभा में उन्होंने भाजपा का प्रतिनिधित्व किया। मनोज सिन्हा उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ छियानवे तक भाजपा के राष्ट्रीय परिषद के सदस्य भी रहे। मनोज सिन्हा को कृषि से बहुत लगाव रहा है और यही वजह है कि उन्होंने पिछड़े गांवों में कृषि को बेहतर बनाने में सक्रिय रूप से काम किया है। उनकी पत्नी नीलम सिन्हा बिहार के नालंदा जिले के मगहर बिहार शरीफ की रहने वाली हैं।
और दंपत्ति को एक बेटा और एक बेटी है। जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद के एक साल बाद मनोज सिन्हा को यह ज़िम्मेदारी दी गई है। सिन्हा की एक परिपक्व राजनेता, कुशल प्रशासक और ईमानदार समाजसेवी की छवि रही है और नई ज़िम्मेदारी संभालने में ये खूबियाँ काम आएँगी। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट कर मनोज सिन्हा को जम्मू और कश्मीर का नया उपराज्यपाल नियुक्त होने पर बधाई दी है। रिजर्व बैंक ने मौद्रिक नीति समिति के फैसलों की घोषणा की। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने बताया कि रिजर्व बैंक ने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में किसी तरह का कोई भी बदलाव नहीं किया है। गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि रेपो रेट को चार फ़ीसदी और रिजर्व रेपो रेट को तीन दशमलव तीन फ़ीसदी पर बरकरार रखा गया है। शक्तिकांत दास ने कहा कि मॉनेटरी पॉलिसी को लेकर आक्रामक रुख तब तक जारी रहेगा जब तक इसकी ज़रूरत होगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी महँगाई दर पूरी, इस पर पूरी नज़र है और ये पूरी कोशिश भी है कि कोरोना के असर के को कम से कम किया जाए। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि मध्यम और लघु उद्योगों के उत्थान के लिए कई कदम उठाए गए हैं।
The MPC sifted through domestic and global conditions and evaluated their unfolding impact on the overall outlook for India and the world. At the end of its deliberations, the MPC voted unanimously to leave the policy repo rate unchanged at 4% and continue with the accommodative stance of monetary policy as long as necessary to revive growth, mitigate the impact of COVID-19 while ensuring that inflation remains within the target going forward. The marginal standing facility rate and the bank rate remain unchanged at 4.25%. The reverse repo rate also stands unchanged at 3.35%.
और ख़बर गुजरात के अहमदाबाद से, जहां नवरंगपुरा विस्तार में एक कोविड अस्पताल में रात को अचानक आईसीयू वार्ड में भीषण आग लग गई और इससे आठ कोरोना मरीजों की मौत हो गई। इस अस्पताल में 50 बेड कोविड अस्पताल के लिए रखे गए हैं। अहमदाबाद स्थित श्रेय हॉस्पिटल में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। दमकल कर्मियों ने इस आग पर काबू पा लिया है। और अहमदाबाद के अस्पताल में आग लगने की घटना पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने गहरा दुख जताया है। उपराष्ट्रपति ने ट्विटर के माध्यम से शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना जताई है और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है।
और अहमदाबाद के श्रेय अस्पताल में आग लगने की घटना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर दुख जताया है। प्रधानमंत्री मोदी ने शोक संतप्त परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त की और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। प्रधानमंत्री ने हादसे पर मुख्यमंत्री विजय रूपाणी और बिजल पटेल से बात की। प्रधानमंत्री ने कहा कि प्रशासन प्रभावितों को हर संभव मदद मुहैया कर रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय राहत कोष से प्रत्येक मृतक के परिजनों को दो लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की। हादसे में घायल हुए लोगों को पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। और अहमदाबाद के अस्पताल में आग लगने की घटना से प्रधानमंत्री का ये ट्वीट था कि वो दुखी थे। और इसके साथ ही साथ अमित शाह ने भी इस गृह मंत्री अमित शाह ने अहमदाबाद के अस्पताल में आग लगने पर गहरा दुख जताया है। उन्होंने हादसे से प्रभावित परिवारों के के साथ संवेदना जताई और साथ ही घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। उन्होंने ट्वीट किया कि अहमदाबाद के एक अस्पताल में एक दुखद आग हादसे के कारण जान माल लोगों की गई और घायलों के शीघ्र स्वस्थ स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं। और भारत में कोविड 19 के खिलाफ जारी जंग में सरकार के बेहतरीन प्रयासों से कोविड 19 की स्थिति में सुधार जारी है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक अब तक देश में कोरोना को मात देकर स्वस्थ होने वाले लोगों की संख्या बढ़कर तेरह लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ छत्तीस हो गई है। पिछले 24 घंटों में छियालीस हजार एक सौ इक्कीस मरीज कोरोना के से स्वस्थ हो चुके हैं। देश में रिकवरी रेट में बढ़ोतरी जारी है। स्वस्थ दर बढ़कर सड़सठ दशमलव छह दो फीसदी हो गई है। कोविड 19 से होने वाली मृत्यु दर घटकर दो दशमलव शून्य सात प्रतिशत हो गई है। और अब एक अच्छी खबर, अब आपको डॉक्टर के पास मोटी फाइल ले जाने से निजात मिलेगी। आपके हेल्थ हेल्थ का हर रिकॉर्ड एक क्लिक पर आपको मिलेगा। इसके लिए सरकार जल्द ही राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन लाने वाली है। इसके तहत हर नागरिक के स्वास्थ्य का डेटा एक प्लेटफॉर्म पर होगा। इसके अलावा हर किसी का हेल्थ आईडी कार्ड तैयार किया जाएगा। उसमें मरीज की निजता का भी विशेष ख्याल रखा जाएगा और ये स्वैच्छिक होगा। इस संबंध में नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन पर राष्ट्रीय आरोग्य प्राधिकरण के अतिरिक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉक्टर प्रवीण गेडाम से बात की हमारे संवाददाता नितेंद्र सिंह ने।
नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की शुरुआत होने जा रही है। इस वक्त हमारे साथ हैं आयुष्मान भारत के additional CEO doctor Praveen Gedam.
इससे जनता को क्या फायदा होगा?
इससे जनता को हेल्थ आईडी मिलेगा और इस हेल्थ आईडी का एडवांटेज ये रहेगा कि इस हेल्थ आईडी का और मोबाइल ऐप का या कंप्यूटर का यूज़ करके उनको मनचाहा डॉक्टर या अस्पताल वो चुन सकेंगे, जो कि स्पेशलिटी है, अपना गांव है, सिटी है, उसके हिसाब से, या फिर दूर दराज का भी टेलीमेडिसिन के लिए कंसल्टेशन करना है या सेकंड ओपिनियन लेना है तो इसके लिए अपना वो अस्पताल या डॉक्टर चुन सकेंगे। दूसरी बड़ी एक प्रॉब्लम होती है कि बहुत लोगों के पास पुराने हेल्थ रिकॉर्ड रहते नहीं हैं, इसलिए ट्रीटमेंट में, डायग्नोसिस में काफ़ी डॉक्टर लोगों को थोड़ी असुविधा हो सकती है। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि अपने हेल्थ रिकॉर्ड ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में उससे लिंक कर पाएंगे, ताकि वो जब भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो पुराने सब हेल्थ रिकॉर्ड वो डॉक्टर को दिखा सकेंगे। इससे डॉक्टर को भी ट्रीटमेंट करने में आसानी होगी और अच्छी तरह से ट्रीटमेंट मिल पाएंगे।
पहले रिकॉर्ड रखता थे आदमी, कागज लेके रखता था, फाइल में बना के रखता था, उससे निजात मिलेगी।
ये अपने मोबाइल ऐप में रख सकेंगे, ये सरकार की तरफ से मोबाइल ऐप दिया जाएगा।
सर, बहुत सारे इशू है प्राइवेसी को लेकर के कि क्या मेरे पर्सनल डाटा का कैसे यूज होगा, मेरी जो बीमारी है उसकी प्राइवेसी का क्या ख्याल है।
ये डेटा का एक्सेस सिर्फ उस पेशेंट को रहेगा या अगर पेशेंट बच्चा है तो उनके पेरेंट्स को रहेगा, और उसका एक्सेस डॉक्टर को देने के लिए हर समय कंसेंट देनी होगी।
कैमरामैन जगपाल के साथ नितेंद्र सिंह, डीडी न्यूज, दिल्ली।
और असम के कुछ इलाकों में कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए प्रशासन ने तिनसुकिया और मकुम नगर पालिका वार्डों में सात दिनों के लिए लॉकडाउन लगाने का फैसला किया है। ये सख्त लॉकडाउन 11 अगस्त तक लागू रहेगा। हालांकि लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं को छूट दी गई है। इस बीच तिनसुकिया जिला प्रशासन ने कोविड 19 के रैपिड एंटीजन टेस्ट कराने का निर्देश दिया है। सभी दुकानदारों, कर्मचारियों और वितरण से जुड़े व्यक्तियों के लिए कोविड 19 की जांच कराना अनिवार्य होगा। कोरोना के खिलाफ लड़ाई में असम पुलिस दिन रात एक कर काबिल तारीफ भूमिका निभा रही है। इन कोरोना वॉरियर्स ने न सिर्फ खुद कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई जीती है, बल्कि अब ये बाकी कोरोना पॉजिटिव मरीजों के इलाज में अपना प्लाज्मा दान करके उनकी जिंदगी में भी उम्मीद की रोशनी फैला रहे हैं।
ऐसे में जब पूरी दुनिया कोरोना महामारी के खिलाफ जंग लड़ रही है, असम के स्वास्थ्य मंत्री हेमंत बिस्व शर्मा के ट्वीट्स पर मदद के लिए आगे आए लोगों की जबरदस्त प्रतिक्रिया ने मानवता की नई मिसाल पैदा की है। असम में पिछले कुछ दिनों में कोरोना संक्रमण की स्थिति जब गंभीर हुई तो प्लाज्मा डोनेशन के लिए लोगों से अपील की गई और मदद के लिए तमाम हाथ भी आगे आए। खुशी की बात यह है कि खुद कोरोना से जंग जीतकर वापस आए छह दर्जन पुलिसकर्मी भी इस मुहिम में शामिल हुए ताकि उनके प्लाज्मा से कोरोना संक्रमितों की मदद हो सके।
असम पुलिस के करीब 1500 जवान कोरोना से संक्रमित हुए थे, जिनमें से करीब 1000 जवान पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं। ऐसे में प्लाज्मा दान करने आए इन बहादुर जवानों की इस पहल ने पूरी पुलिस फोर्स का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया है।
Uh, we had mooted the idea about donation of plasma. Accordingly, we had made an arrangement for a camp. It is also encouraging other forces now, uh, including the Indian Army uh, based out of Assam. So we are very glad that uh, we are uh, doing such a thing that is going to save human lives.
राज्य का पुलिस विभाग भी कोरोना संकट के दौरान अहम भूमिका निभा रहे अपने बहादुर जवानों के पीछे मजबूती से खड़ा है। कोरोना संक्रमित जवानों के परिजनों की देखभाल से लेकर मरीजों के क्वारंटाइन, सही इलाज और दवाइयों तक सभी सुविधाओं को मिशन मोड में पूरा किया गया।
We have set up a system in the police headquarters as well as in the district, wherein the help desk, we have trained them ourselves. Uh, various help desk would call up each and every patient, uh, a police patient in their COVID care center, hospitals and things, twice a day. And then ask them about their welfare, how they are feeling, if they are facing any health issues, and immediately we bring it to the notice of the doctor. Uh, we have arranged uh, different kind of medications, and also their families are being contacted on a daily basis.
पिछले कुछ दिनों में असम, खासकर गुवाहाटी और कामरूप में संक्रमण के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी देखी गई और प्रशासन और पुलिस के संयुक्त प्रयासों का ही नतीजा है कि पिछले हफ्ते गुवाहाटी के ज्यादातर हिस्सों में इन मामलों में कमी भी आई है। जहां लगातार 10 दिनों तक हर दिन 1000 से ज्यादा मामले सामने आ रहे थे, वहां अब पिछले कुछ दिनों से ये संख्या 200 के करीब सिमट चुकी है। अहम बात यह है कि इनमें से ज्यादातर गंभीर मामलों में प्लाज्मा डोनेशन के चलते मरीजों की सेहत में जल्द सुधार देखने को मिला है। दुइना बरबरुआ की रिपोर्ट, डीडी न्यूज, गुवाहाटी।
और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज की आज पुण्यतिथि है। बीजेपी की कत्तावर कद्दावर नेता और एक मुखर वक्ता के अलावा सुषमा स्वराज का राजनीतिक जीवन शानदार रहा। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुषमांजलि नामक कार्यक्रम में हिस्सा लिया और दिवंगत नेता को श्रद्धांजलि दी। इस कार्यक्रम में कविता कृष्णमूर्ति, सुभाष घई, मृदुला सिन्हा, अनूप जलोटा ने भी हिस्सा लिया और सुषमा स्वराज को श्रद्धांजलि दी। सुषमा स्वराज को याद करते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा कि उन्हें हमेशा एक प्रखर वक्ता और लोकप्रिय मंत्री के रूप में याद किया जाएगा। उन्होंने कहा कि वे हमेशा उन्हें प्रेरणा देती रहेंगी।
हमारे 40 साल की सहयोगी थी। 1980 में जब वो पार्टी में आई तब हम युवा मोर्चा का काम करते थे, तो भाषा ग्रहण का उनको एक विशेष अंग था।
तो ये आयाम भी उनके जीवन में था। प्रखर वक्ता थी ही, लोकसभा में हो, राज्यसभा में हो और पब्लिक मीटिंग्स में हो, उनके भाषण के लिए लोग आतुर रहते थे, सुनते थे। अगर न बुलाते तो भी हम सुनने के लिए आ ही जाते। और वो सूचना प्रसारण मंत्री रही, फिल्म को उद्योग का दर्जा दिया, तो मेरे लिए तो वो आज भी मेरी गाइड है और हमेशा बनी रहेगी, इतना ही मैं कहूँगा। और मेरी भावभीनी आज सुषमांजलि।
रेल मंत्री पीयूष गोयल ने सुषमा स्वराज को की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि आज सुषमा स्वराज जी को हमसे दूर गए हुए एक वर्ष हो गया, लेकिन उनका स्नेह, उनका सहज स्वभाव की यादें आज भी हमारे साथ हैं। उनके जाने से भारतीय राजनीति में जो कमी हुई है उसकी भरपाई कभी नहीं हो सकेगी। उनकी पुण्यतिथि पर उन्हें मेरा श्रद्धापूर्वक नमन। और यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा, जल्द हाजिर होंगे।
जब भी आप अस्पताल जाएं, तो पहले डॉक्टर से अपॉइंटमेंट घर से ही लें और समय अनुसार ही घर से निकलें। ऐसा करने से आपका समय बचेगा और अस्पताल में भीड़ नहीं लगेगी, जिससे कोरोना का संक्रमण होने की संभावना कम होगी। अपनी और दूसरों की सुरक्षा के लिए अपने साथ अपनी कोविड सुरक्षा किट यानी मास्क, सैनिटाइजर, पेन आदि ले जाना ना भूलें, ताकि आपको पेन, सैनिटाइजर।
मुंबई में बारिश थोड़ी हल्की हो गई है। आज भी बीते कुछ घंटों से मुंबई में अलग अलग जगहों पर तेज हवाओं के साथ बारिश देखने को मिली। मौसम विभाग के मुताबिक बारिश की तीव्रता में आज कमी आने की संभावना है। मौसम विभाग ने आज के लिए मुंबई और ठाणे सहित पड़ोसी क्षेत्रों के लिए पहले ही येलो अलर्ट जारी किया है। इस बीच भारी बारिश की स्थिति से निपटने के लिए मुंबई में चार टीमों सहित एनडीआरएफ की पंद्रह टीमों को महाराष्ट्र में तैनात किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से बात की और उन्हें हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। दूसरी ओर उद्धव ठाकरे ने जिलाधिकारियों के साथ स्थिति की समीक्षा की और बीएमसी को अलर्ट पर रहने के लिए कहा है। इसके साथ ही उन्होंने लोगों से बिना किसी जरूरी काम के घरों से न निकलने की हिदायत दी और घरों में ही सुरक्षित बने रहने की अपील की।
और अगर बिहार के बाढ़ की बात करें तो बिहार में मुजफ्फरपुर और दरभंगा में तटबंध टूटने के बाद बाढ़ की स्थिति और खराब हो गई है। मुजफ्फरपुर में कदाने नदी और दरभंगा में बागमती नदी के रिंग बाँध टूट गए हैं। दोनों जिलों के कई गाँव बाढ़ की चपेट में हैं। बाढ़ के पानी से रेलवे के तीन खंडों को खतरा पैदा हो गया है। इनमें पूर्व मध्य रेलवे के समस्तीपुर, दरभंगा, सीतामढ़ी, दरभंगा और सहरसा मनासी खंड शामिल है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का विमान से सर्वेक्षण किया। वे दरभंगा में कल राहत शिविर देखने भी गए और बाढ़ पीड़ितों से मिलकर राहत उपायों के बारे में भी जानकारी ली। उन्होंने राहत शिविरों में पहुँचे बाढ़ पीड़ितों की कोरोना जांच की व्यवस्था के लिए भी संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए। राज्य में 16 जिलों की एक हजार एक सौ पैंसठ पंचायतों के सड़सठ लाख लोग बाढ़ से जूझ रहे हैं। बाढ़ से दरभंगा, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, गोपालगंज, पूर्वी चंपारण और सारण जिले बुरी तरह से प्रभावित हैं। बाढ़ से जुड़ी घटनाओं में चौंतीस लोगों की मौत हुई है। खगड़िया और सहरसा जिलों में सबसे अधिक लोगों की मृत्यु हुई है। राहत और बचाव कार्य जोरों पर है। राष्ट्रीय और राज्य आपदा मोचन बलों की तैंतीस टीमें राहत और बचाव कार्य में जुटी हुई हैं। अब तक पांच लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। कुल मिलाकर एक हजार तीन सौ उन्यासी सामुदायिक रसोई घरों से दस लाख से ज्यादा बाढ़ प्रभावित लोगों को भोजन मुहैया कराया जा रहा है। बागमती, बूढ़ी गंडक, कोसी, गंगा और बागमती नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। मौसम विभाग ने अगले अड़तालीस घंटों में नेपाल और उत्तरी बिहार की विभिन्न नदियों में जल ग्रहण वाले इलाकों में भारी बारिश का अनुमान व्यक्त किया है। और अगर असम की बात करें तो असम में बाढ़ का पानी लगातार घट रहा है, लेकिन अभी भी पंद्रह जिलों में एक लाख तैंतालीस हजार से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। मोरी गाँव और बोनगाई गाँव के बाद गोलपाड़ा जिला सबसे ज्यादा प्रभावित है। ब्रह्मपुत्र नदी जोरहाट जिले के धुबरी शहर और निमाती घाट से खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जबकि उदलगुरी और सोनितपुर जिलों में विभिन्न स्थानों पर कटाव देखा गया है। मौसम विभाग ने आठ अगस्त तक असम में अलग-अलग स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने का अनुमान लगाया है। वहीं कर्नाटक के कुछ हिस्सों में भारी बारिश हो रही है। कोडागू जिले के भागमंडल में लगातार भारी वर्षा होने के कारण बाढ़ जैसी स्थिति बन गई है। कई स्थानों पर जलभराव के कारण सामान्य जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। केंद्रीय जल आयोग के मुताबिक कोडागू जिले के कुडिगे में कावेरी नदी खतरे के निशान को पार कर गई है। वहीं हासन जिले के सालेशपुर में हेमवती नदी का जलस्तर भी चेतावनी स्तर के ऊपर है। कल उडुपी जिले के कुछ हिस्सों में भारी बारिश हुई थी। इस बीच भारी बारिश के कारण कल चिकमगलूर में भूस्खलन हुआ। हालाँकि अभी तक किसी के जान जाने की कोई की कोई सूचना नहीं मिली है। मौसम विभाग ने अगले चार से पांच दिनों में राज्य के दक्षिण और तटीय इलाकों में भीषण बारिश की संभावना जताई है।
और केंद्र सरकार किसानों की आय दोगुनी करने के लिए लगातार कदम उठा रही है। इसी के तहत कल देश में पहली किसान रेल की शुरुआत होने जा रही है। कल सुबह 11 बजे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किसान रेल को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। किसान रेल के जरिए किसानों के उत्पादों को तेजी से देश में एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाया जाएगा। शुक्रवार को रवाना होने वाली पहली किसान रेल नासिक के देवलाली से पटना के दानापुर तक चलेगी, जो विभिन्न स्टेशनों पर लेने उतारने के लिए लोगों को और सामान के लिए रुकेगी। और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के उल्लंघन के कारण सुप्रीम कोर्ट के अवमानना मामले में विजय माल्या की पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई 20 अगस्त के लिए टाल दी गई है। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की फाइल में विजय माल्या का एक दस्तावेज नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से आज सुनवाई नहीं हो सकी। तीन साल पहले माल्या ने पुनर्विचार याचिका दायर की थी, जो सुनवाई के लिए अब लिस्ट हुई है। माल्या 2017 में सुप्रीम कोर्ट की अवमानना का उन्हें दोषी ठहराया गया था। माल्या ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश के खिलाफ जाकर अपनी संपत्ति अपने परिवार के नाम ट्रांसफर कर दी थी। और संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनाने की पाकिस्तान की एक कोशिश फिर से नाकाम हो गई है। चीन द्वारा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में इस मामले में बुलाई गई बैठक बिना किसी नतीजे के ही खत्म हो गई। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति ने कहा है कि सुरक्षा परिषद के कई सदस्यों ने शिमला समझौते पर जोर देते हुए माना कि कश्मीर भारत और पाकिस्तान के बीच का एक द्विपक्षीय मामला है। तिरुमूर्ति ने कहा कि पाकिस्तान की एक और कोशिश नाकाम हो गई है। उन्होंने बताया कि सुरक्षा परिषद की एक अनौपचारिक बेनतीजा रही वार्ता में तकरीबन सभी देशों ने यह कहा कि जम्मू कश्मीर एक द्विपक्षीय मसला है और इस पर परिषद में चर्चा नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान के सहयोगी चीन ने कल इस विषय पर चर्चा के लिए बैठक बुलाई थी। चीन के बढ़ते आक्रामक रवैये के बीच अमेरिका ने एक बार फिर से भारत के साथ अपने मजबूत संबंधों को लेकर प्रतिबद्धता दोहराई है। अमेरिका की विदेश मामलों की समिति के अध्यक्ष इलियट एंजल और इसके सदस्य माइकल टी मैककॉल ने विदेश मंत्री एस जयशंकर को एक पत्र लिखकर दोनों देशों के बीच मजबूत संबंधों के प्रति समर्थन जताया है। पत्र में कहा गया है कि अमेरिका की रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टियों के सदस्य मानते हैं कि 21वीं सदी में अमेरिका भारत के संबंध नई ऊंचाइयों को छुएंगे। पत्र में दोनों अमेरिकी सांसदों ने कहा है कि भारत की सीमा पर चीन के गैर कानूनी और आक्रामक रवैये के चलते भारत और अमेरिका के बीच करीबी संबंधों का महत्व और बढ़ जाता है। दोनों अमेरिकी सांसदों ने कहा कि भारत की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के प्रयासों के समर्थन में अमेरिका हमेशा दृढ़ता के साथ खड़ा रहेगा। गौरतलब है कि पूर्वी लद्दाख में भारत चीन सीमा पर तनातनी के बीच अमेरिका का ये बयान काफी अहम हो जाता है।
और दुनिया भर में कोरोना वायरस का कहर जारी है, जहां कोरोना से संक्रमित लोगों की संख्या एक करोड़ नवासी लाख छप्पन हजार के पार है, वहीं सात लाख दस हजार से ज्यादा लोगों की इस बीमारी से मौत हो चुकी है। दुनिया में कोरोना से सबसे ज्यादा अधिक प्रभावित देशों में अमेरिका है, जहां उनचास लाख तिहत्तर हजार से ज्यादा लोग संक्रमित हैं। अमेरिका में एक लाख इकसठ हजार से ज्यादा लोगों की इस महामारी के चलते मौत हो गई है। अमेरिका के National Institute of Allergy and Infectious Disease के डायरेक्टर एंथनी फॉसी ने कहा है कि अगले साल के शुरुआती दिनों में कोरोना वायरस के वैक्सीन का लाखों की संख्या में उत्पादन होने की संभावना है, जिसमें दुनिया भर में लाखों की संख्या में लोगों को वैक्सीन से मदद मिल सकती है। तो इस बुलेटिन में बस इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।